तो आज हम फुकेट में बंगला वॉकिंग स्ट्रीट से होते हुए बिग बुद्धा टेम्पल जाएंगे जो कि यहां से 30-40 किलमेटर दूर है उससे बहले यह देखो क्या बढ़िया गाड़ी है और फिर बिग बुद्धा देखो यह देखो बहुत सुंदर है यार और फिर यहां पर सबसे बड़ा बुद्धा टेम्पल है तो वो देख लेंगे ना उसके राष्टे में जो चीज़े पढ़ेंगी वो भी देख लेंगे पहले काम तो क्या करना है कि मुझे क्या ना मेरे मन में आया है कि साइकल पर चटूर गर लो पर 20-25 किलमेटर चला पाऊंगा यह सोचने माली बात है और यह दुकान पर खड़ो कि सोचूंगा जहां साइकल मिल जाई यह घर जगह पूछ रहा हूं यहां पर इस एरिया में किसी को साइकल ही नीं है मतलब मेरा मन होगे साइकल चलाने का तो अब साइकल नहीं है और मैं भूलता है शाइकल नहीं चलाने भीजेटमे, मलब और जो होता है तो हुटा ही वागिन धूर पर, कोई ग्जेस ही नहीं कर पायागा, यहा भी रात को क्या सेटोने वाला है तो देख लिए ना, इसी रोड पर रात को क्या महाल होता है, क्या पाटियां चल रही होती हैं, सारे खर्ल लाट को अब फुल होती बहुत तगड़ा करा उड था यह तो हुप शोटी सी जलग तो यहां पर रात को होता है पूरी जलक देखने के लिए आपको, जलक नी पूरी चीज़े देखने के लिए नेक्स वीडियो आने वाली है और मैंने पीछे भी कुछ वीडियो दा लिए वो चेक आउट कर ले नहीं तो मैं इसकी नेक्स वीडियो में पूरा बंगला वॉकिंग स्टीट का मुआना करने और भाला हूं, भन्तु शवर आपको दिखाने वाला हूं कि क्या होता है यहाँ आपर यहाँ की नाइट लाइफ कैसी है तो इन पांच ऑ आ जगे की वीडियो मेरे चैनल पेड़ी है ौ पुरानी वीडियो जा के चेक आउट कर और सारी नाइट लाइफ देख ले दो किलोमेटर की रेडियस में पूरी साइकल सब्सक्राइब किसी के पास साइकल ही नहीं है बता हुआ अब दिखते हैं यह पास लाइसन नहीं इंटरनेशनल लाइसन्स वो घर पे लेट है और यहां फुकेट में चलान भचल भी कर जाता है और सिधा हजार बात का लगेगा एक वो भी रीजन है तो इसले में साइकल सब्सक्राइब क्या करें अब चलान लगेगा तो लगेगा साइकल नहीं मिलते है तो मोटवाइक रेंट करेंगे पेस्टी लगे है मुझे यहां पर यहां पर पचास बास में तो मैं 110 रुपे का पड़ता है यह वैसल तो जादा म बीचर है ताकि कोई डैमेज आता है मुझसे तो यह अपने पास सबूत रखे है जो कि मैं भी करने वाला हूं इसके बाद सेम चीज़ एक बार हम भी अपने फोन से वीडियो बना लेते हैं ताकि स्कूटी में कोई डैमेज यह कुछ हो तो हम पहले से देख सके बार की यह देखो यह मुझे पता है कि इतना संदर बीच साइड में चल रहा है और इतने लोग है यहां पे इतनी साही अच्छी घासी भीड है वहां पर तो इतनी भीड है पूरी भीड वही रुख हुई है यहां पर सुकून और शान्ती तो ओ तो मैं बिक गुद्दर टेंपल न लाइसेंस है तो फिर तो तुम भाई बे धड़क कहीं भी भूमो क्योंकि अब मैं निकलता हूं यहां से अपने स्कूटी पर आज कमारे टार्गेट पते क्या है कि ने पुलिस से बचना है अपने 500 से 1000 बात बचाने हैं चाहे कैसे ही बचाने क्यों हजार बात का मुल्दा स कि पुलिस ना रोक के खड़ीती बहुत बंदो को मैं बस साइट से बच के निकला हूं दिन्यार ऐसे निकलता जाए और बच जाओ मैं और यहां देखो जहां रोकिया मैंने एटी बहुत उची चड़ाई है बधर टेंपल तक और एक चीज पता चल गई कि मैं साइकल से नह पारिया लग रहा है लोग फोटा कीच रहे है अब बता नहीं है पैसे लेंगे नहीं लेंगे जादे टाइम पता चलेगा बाकी अब यहां से है बाई में खेल तो अब हम चलते हैं अंदर की तरफ यह देखो यह चूट ओ बाई एक बात दाओ अभी तुम्हेरा पीछे से अच्छी में बिगस्ट बुद्धा दिखे है मुझे भी तक है यह देखो बीचे से देखो कितना बड़े है यार यूज है यूज यूज यह देख लो एंट्रेओं के चार्ज नहीं पर फ्री एंट्री बस थोड़े कप्ड़े तम हीसे पहनने पड़ेगे इन के हिसाब से और यह देखो शॉट्स होगे रालाओड नहीं है तो दहां पर ऐसा नहीं कि अलाओड निये वंदर नी जा सकते है यह पर देते ही है नीचे बांदने के लिए तो यह बढ़िया ची लगती है मंदिरों में यह आज़िए अज़िए और शॉट अप्र यह जा सकते है यह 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 देखो यह यहां पर पूजा के लिए बढ़ेंगी बहुत यूज है भाई बतानी कैमरे में इतना बड़ा लग रहा है नहीं लग रहा पर यह आर्केटेक्चर बहुत यूज है चलो फिर उपर चड़ते हैं उपर से लेखते हैं यह देखो यहां पर यह देखो यहां पर पूजा के लिए लगाई जाती है अगर बत्ती डाइप है महां से लोग ले रहे हैं यह देखो यहां पर यह पत्ते लगा रखें और यह विश मांगने के लिए तुम्हें जो भी विश मांगनी है वो इस पर लिख तो पूरी हो जाएगी और अब एक बार बुद्धा जी की मूर्ति के राउंड में पूरा एक सरकल का राउंड मार लेते हैं चारों तरफ से यहां से विव बहुत अच्छा आ रहा है चारों तरफ इतना अच्छा विव है बिल्कुल ऊपर तीले पर बना हुआ है मंदर यह देखो क्या बढ़िया क्या सुंदर मूर्ति हैं अन्ना कोई मंतर चल रहे हैं और बहुत ही पीसफुल लग रहे हैं और कानों में आसे जाते वर्थ है और तुम किसी भी मंदिर जा रहे हैं और मंदिर तो हमेशा वर्थ ही रहेगा तुम कुछ नया सेखते हो कुछ नई चीज़े बता जलती है तो जाया करो यह अच्छा पीस्फुल टाइम बिताने के बाद तो अलविदा क्या देता है बुद्धा जी को और निकलत अच्छा ने सकता पता चले ना गया तो प्रैसे तो टुकेट टाउं जा रहे हो तो वहां बस कटे ना चलान गया है तो यहां से निकल रहे हैं और टेंपल में ही यह चोड़े-चोड़े स्टॉल लगे हो हैं जिसको भी टेंपल की कोई भी निशानी लेनी है जैसे कि यह यहां से वह ले सकता है तो यहां से वह ले सकता है माला अगयरा सब आपर अपर अच्छा निशे तरके जारें पार्कें के तरफ पर एक बास बता हूं I think this has to be the biggest बुद्धा I've ever seen in my life मैं देखे ही हैं पैसा और जो जितने यहां पर देखे ना फोकेट वाले बुद्धा सबसे बड़े चलता अपने स्कूर्टी की तरह तो देखते हैं पार्केंग के पैसे हैं पैसे बचाने या एक चीज मैं नहीं देखी है मैं थोड़े से चार-पांच किलोमेटर के लिए क्ल़ ओवाइट जैसे कि पैसा अरू रहे हैं यहां तो बहुत ज्यादा भूग लग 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 ती कूटीयां ख़ी करती है अपने आपको एक रसुरेंट मिला है मैं थोड़े तो डे बिन आराम कर लेका है क्योंकि इत्लमी ड्राइव चितने बाराम गोलगा है और फिर भी बहुत दूर खा यार आप चोडा आराम करके रही पर निंगलते हैं और अब इसे खाएंगे फिर निखाने होगे अपना पूरा समान अठाता है मैं भी पूर समान ली देगता हूं है पर चलते हैं पर निराश उगया हूँ क्योंकि फुकेट का ओल टाउन नी जा पाया जाना था वहां से लेट कट लेना था पर लेट पर चार-पांच भर के पुलिस वाले खड़े थे तो हजार बात चले जाते हैं और मेरेको मार्केट में से खरीद नहीं तो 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 त पर कभी अगली बान आएंगे जब पासपोर्ट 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 पोल रहा हूं जब इंटरनेशनल लाइसनस होगा मेरे हाथ में तब चलाएंगे वह न पर घर पर बढ़ाया गलती होगे लेट अपलाए किया तो लेट आया वाकि यार यह सब था वाला पुकेट